एक व्यूअर ने पूछा है to whom it may concern क्या है, यानी हमें कब इस्तेमाल करना चाहिए to whom it may concern. तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहूंगा लेटर राइटिंग में इसे इस्तेमाल किया जाता है, यानी अक्सर किसी लेटर में आप ये लिखा हुआ देख सकते हैं to whom it may concern. तो आइए सीख लें कि आपको लेटर में कब लिखना चाहिए to whom it may concern. जैसा कि आपको पता है जब आप लेटर लिखते हैं तो आप अपने लेटर में डियर सर या मैडम का इस्तेमाल करते हैं, यानी सर या मैडम लिखते हैं। तो to whom it may concern का इस्तेमाल सर या मैडम के जगह पर किया जाता है। अब क्वेश्चन ये है कि कब किया जाता है, यानी सर या मैडम के जगह पर हम to whom it may concern कब लिखें। तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहूंगा ऐसा तब किया जाता है जब लेटर रिसीव करने वाला कोई स्पेसिफिक ना हो, यानी आपको मालूम ना हो कि लेटर रिसीव करने वाला कौन है, सर है या मैडम। लगता है आप समझे नहीं, आइए इस बात को एक एग्जाम्पल्स में समझे। जैसे मान लीजिए आपने ऑनलाइन कोई सामान खरीदा, लेकिन वो सामान डिफेक्टिव था और आप उसे वापस करना चाहते हैं, तो उस सामान की वापसी के लिए आप कस्टमर सर्विस डिपार्टमेंट को एक लेटर लिखेंगे और यहाँ इस लेटर में आप सर या मैडम नहीं लिखेंगे, क्योंकि आपको मालूम नहीं है कि आपके लेटर रिसीव करने वाला कौन है, सर है या मैडम। तो इस सूरत में आप सर या मैडम के जगह पर लिखेंगे to whom it may concern. हो सकता है कि आप ये सोचे कि इसका मीनिंग क्या हुआ। तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहूंगा ये एक फ्रेज वर्ड है, इसका वही मतलब होता है जो सर या मैडम का होता है, यानी ये वर्ड लेटर में सर या मैडम के जगह पर इस्तेमाल किया जाता है जब आपको ये मालूम न हो कि लेटर रिसीव करने वाला कौन है, सर या मैडम। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपने इस बात को शानदार तरीके से सीखा कि to whom it may concern का इस्तेमाल आप लेटर में करते हैं और ये वर्ड सर या मैडम के जगह पर करते हैं, और आप इस वर्ड का इस्तेमाल तब करते हैं जब ये स्पेसिफिक न हो कि आपके लेटर रिसीव करने वाला कौन है, सर है या मैडम। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं जल्द आपके क्वेश्चन पर वीडियो बनाऊंगा। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।